डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग करेक्टर clever Mirchu को डिस्कस करने वाले हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है और बच्चे तो इस किरदार clever Mirchu को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। Let's start the story. एक लकड़हारा और इसकी बीवी एक गांव में रहते थे और उनके सात बच्चे थे। सब के सब लड़के थे। लकड़हारा और इसकी बीवी इतने गरीब थे कि कभी कभार उन्हें ये भी ना सूझता कि अपने बच्चों की खुराक ख़रीदने के लिए वो पैसे कहाँ से लाएं। बच्चे बहुत तेज़ी से बड़े हो रहे थे और हमेशा भूखे रहते थे। ताहम सबसे छोटा लड़का वो था जो अपने वालिदैन के लिए इंतहाई परेशानी का बायस बना हुआ था। ये सच है कि वो बहुत ज़्यादा नहीं खाता था, मगर ऐसा इसलिए था क्योंकि वो बहुत ही छोटा था। वाक़ियतन जब वो पैदा हुआ था तो वो महज़ एक सब्ज़ मिर्च की जिसामत जितना था। यही वजह थी कि इसका नाम मिर्चू रखा गया। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मुतवातर महीनों कोई बारिश न हुई। पूरी धरती पर एक बड़ा कहत पड़ गया और जल्द ही लकड़हारे के पास अपने कुंबे को देने के लिए कुछ नहीं था। सारी जमा पूंजी ख़त्म हो गई और खाने के लिए कुछ भी बाकी न रहा। हम अपने बच्चों को मज़ीद नहीं खिला सकते, लकड़हारे ने एक रात अपनी बीवी से कहा जब वो खाली चूल्हे के पास बैठे थे। जब लड़के सुबह नाश्ते के लिए जागेंगे तो उनके खाने के लिए कुछ भी नहीं है। मेरी प्यारी, हम सिर्फ एक काम है जो हम कर सकते हैं। हम इन्हें जंगल ले जाएंगे और इन्हें वहीं छोड़ आएंगे। हो सकता है वो किसी अमीर आदमी को मिल जाएं और इन्हें वो घर ले जाए। मुझे यकीन है वो इनकी बहुत अच्छे से देखभाल करेगा। बेचारी बीवी ज़ारो कतार रोती रही। ये सुनकर वो इंतहाई गमज़दा हो गई, मगर बिलाखिर जूं जूं रात ढलती गई इसने अपने खाविंद की तजवीज़ मान ली। बहरहाल वो अपने बच्चों को भूखा मरते नहीं देख सकती थी। वो सोचती रही, सोचती रही, मगर कोई और मंसूबा इसके जहन में न आया। इसने ख्वाहिश की कि काश इसके सात की बजाय तीन बच्चे होते, इन्हें अच्छा खिलाया पिलाया जा सकता और उनकी उम्दा परवरिश की जा सकती।
जब लकड़हारा और इसकी बीवी बहस कर रहे थे तो इन, उनकी आवाज़ें बुलंद हो गई। जो कुछ उन्होंने कहा, छोटे मिर्चू ने वो सब सुन लिया। वो अपने भाइयों के बरक्स सोया हुआ नहीं था। काफ़ी देर तक वो ये लेटा हुआ, वो ये सोचता रहा कि वो इस बारे में कौन सा काम करे जो बेहतरीन होगा। जो ही सुबह का धुंधलका हुआ, वो जल्दी से उठा और चुपके से झोंपड़ी से निकल गया और जंगल की तरफ दौड़ लगा दी। वहाँ इसने अपनी जेबें छोटे छोटे सफ़ेद कंकरियों से भर ली। फिर वो दौड़ता हुआ घर वापस आया और दोबारा चुपके से बिस्तर पर लेट गया और गहरी नींद सोने का बहाना किया जब इसकी माँ ने इसे बुलाया। हम सब जंगल जा रहे हैं, इसकी माँ ने लड़कों को बताया। तुम्हें आग में जलाने वाली लकड़ियाँ इकट्ठी करने के लिए अपने बाप की मदद करनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास ग़िज़ा ख़रीदने के लिए कोई पैसा नहीं बचा। बच्चे इस कदर जोश में आ गए कि उन्हें अपनी भूख तक का एहसास ना रहा। वो फ़ौरन अपने बाप की रहनुमाई में जंगल जाने वाले रास्ते पर गामज़न थे। जंगल तारीक और सुनसान था, मगर लकड़हारा इसके चप्पे चप्पे से इतना बखूबी वाकिफ़ था कि वो जल्द ही जंगल के इंतहाई घने हिस्से में पहुंच गए। लकड़हारे ने कहा कि मैं छोटे छोटे दरख्त काटूंगा और लड़कों तुम्हें तमाम टहनियाँ इकट्ठी करनी होंगी और उन्हें छोटे छोटे गट्टों में बांधना है। ये मेहनत तलब काम होगा। ये कहते हुए इस लकड़हारे ने अपने कुल्हाड़े से दरख्त काटे और अपने सातों बेटों को काम पर लगा दिया। इसी दौरान जब लक, जब लड़के इंतहाई ज़्यादा लकड़ियाँ इकट्ठी कर रहे थे जितनी वो कर सकते थे, तो लकड़हारे ने अपनी बीवी को सर से इशारा किया और दोनों खामोशी से वहाँ से खिसक गए। लड़कों पर अब एक तरह की कपकपी तारी हो गई जब उन्होंने सोचा कि उसका वालिद कहाँ है और उसकी वाल, वालदा कहाँ है। उन्होंने पहले तो सोचा कि शायद उनके वालिदैन उसके साथ कोई मजाक कर रहे हैं। फिर वो चिल्लाने लगे और ज़ोर ज़ोर से अपने वालिदैन को पुकारने लगे। जब काफ़ी देर तक उनके वालिदैन ज़ाहिर ना हुए तो वो वाक़ियतन डर गए और तब होशियार मिर्चू ने कहा, लड़कों डोंट वरी, परेशान ना हो, मुझे घर का रास्ता मालूम है। मैं हमें बस ये करना है कि सफ़ेद कंकरियों की लकीर पर चलना है, वालिदैन हमारे अब वापस नहीं आएंगे।
ताहम जो कुछ मिर्चू ने कहा, भाइयों को इस पे ज़रा भी यकीन ना आया, उन्हें उन पे डाउट हुआ। तब उसने वो सब कुछ दोहराया जो पिछली रात उनके बाप ने कहा था और उन्हें बताया कि किस तरह इसके बाप ने कहा था कि वो उन्हें जंगल छोड़ आएगा और ये भी बताया कि किस तरह इसने अपनी जेबें कंकरियों से भर ली थी और उन्हें रास्ते पर एक एक करके गिराता आया था। चुनाचे मिर्चू ने घने जंगल में और बल खाते रास्तों पर अपने भाइयों की मदद की, यहाँ तक कि वो अपने कॉटेज में पहुँच गए। अब मिर्चू ने सबसे आहिस्ता से कहा कि हमें कोई भी वेलकम नहीं करेगा, चलो कुछ देर झोंपड़ी के बाहर हम वेट करते हैं और देखते हैं कि वालिदैन हमारे क्या बातें कर रहे हैं। इसी दिन जब लकड़हारा और इसकी बीवी जल्दी जल्दी घर आए तो उन्होंने दस चांदी के सिक्कों को अपना मुंतज़र पाया, यानी वहाँ पे टेन सिल्वर कॉइन्स मौजूद थे। ये रकम उनके कर्ज़ की अदायगी थी। ये पेमेंट की सूरत में उनके पास आई थी जिसे वो बहुत अरसा पहले भुला चुके थे। इतनी सारी मनी देखकर लकड़हारे की बीवी खुशी से रोने लगी, लेकिन जब इसे याद आया कि वह अपने लड़कों को दोबारा कभी नहीं देख पाएगी पाएगी तो उसकी सारी खुशी गायब हो गई। अब वो रोने लगी। अब इस और उसने कहा कि अब इसकी रकम का क्या फ़ायदा, वो ये सोचती और बार बार रोती। फिर वो ज़ोर ज़ोर से रोती और चिल्लाने लगी, मेरे बेटो, मेरे प्यारे नन्हे बेटो। उसने गमज़दा के लहजे में कहा, तुम्हें तुम्हें खैरियत से घर वापस लाने के लिए मैं क्या कुछ नहीं दूंगी, शायद अब तक तो इन्हें भेड़िए भी खा चुकी हूँ। यही सब कुछ मिर्चू सुनना चाहता था। उसने डोर को ओपन किया और तेज़ी से भागता हुआ अपनी वालिदा की तरफ दौड़ा। इसके भाई भी इसके पीछे पीछे हो लिए और बोले, अम्मी जान मत रोइए, हम सब यहाँ हैं, हम सब ठीक ठाक हैं। इस रात लकड़हारे की झोंपड़ी में क्या खुशी और शादमानी थी। उन्होंने क्या ज़ियाफ़त उड़ाई जब वो मेज़ के गिर्द बैठे थे। इसके बाद लकड़हारा और इसकी बीवी और इनके सातों बेटे हमेशा हमेशा खुशी की ज़िंदगी बसर की। बहुत खूब नन्हे मिर्चू, यहीं पे ये कहानी ख़त्म होती है।